आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव। स्वागत है आपका prime tv में। कोरोना पर नियंत्रण पाने के बाद शासन ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री आरोग्य स्वास्थ्य मेले का शुरुआत की है, जिसको लेकर जनता में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। तो चलिए आपको बताते हैं आखिर क्यों मुख्यमंत्री ने arogya mela लोगों के बीच लोकप्रिय है। prime tv की इस खास रिपोर्ट में देखिए।
देश में जहां एक तरफ कोरोना की धीमी पड़ी रफ्तार ने लोगों की जिंदगी पटरी पर लौट रही है, तो वहीं अब प्रदेश में एक बार फिर से मुख्यमंत्री आरोग्य स्वास्थ्य मेले का शुभारंभ गोरखपुर में आदित्यनाथ ने किया।
नवरात्रि के अवसर पर मां दुर्गा के अनुष्ठान के लिए दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं तो किसी भी प्रकार के रोग से, शोक से, संताप से मुक्त होने की भी प्रार्थना करते हैं। और यहां पर तो स्वास्थ्य विभाग अपने पूरे संसाधन के साथ हर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में जाकर के स्वास्थ्य संबंधी सभी प्रकार की सुविधाओं को उपलब्ध कराने के लिए, आपके लिए, आपकी सेवा के लिए पूरी तन्मयता के साथ वहां पर जुड़कर के आपकी सेवा के लिए लगा हुआ है।
arogya mela के पुनः प्रारंभ होने से एक ही स्थान पर अब आम जनता को ट्रिपल डी यानी डॉक्टर, ड्रग्स और डायग्नोस्टिक की मुफ्त सुविधा मिल सकेगी।
आज प्रदेश भर के सभी स्वास्थ्य मेलों, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में मुख्यमंत्री arogya mela का फिर से शुभारंभ हो रहा है। इसके पीछे का उद्देश्य है कि हम तात्कालिक बीमारियों से तो हम लोगों को इनके निदान का उपाय तो बताएं, केवल रोगी को देखना ही नहीं है, बल्कि उसके उपचार के लिए उसे दवा भी उपलब्ध करवाना है, आवश्यक जांचें भी करनी है, आयुष्मान भारत के कार्ड भी बनने हैं।
यह मेला हर रविवार शाम 4 बजे तक चलेगा। arogya mela निशुल्क होने के कारण ये व्यवस्था नागरिकों में काफी लोकप्रिय है। इस मेले में चिकित्सा शिक्षा, बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग और आयुष विभाग की सेवाएं दी जाएंगी। दरअसल कोरोना महामारी के कारण जनवरी से arogya mela स्थगित कर दिया गया था। सभी नागरिकों को स्वास्थ्य की सुविधा उनके घर के पास आसानी से उपलब्ध कराने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 2 अप्रैल सन 2020 को प्रदेश में आरोग्य मेले का शुभारंभ किया।
इस मेले के शुभारंभ से आम जनता एक ही स्थान पर निशुल्क चिकित्सकीय परामर्श, जांच व दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं। वहीं अब तक प्रदेश के करीब 3500 केंद्रों पर लग चुके arogya mela में 93,43,361 मरीज देखे गए हैं। इनमें से 1,47,000 से अधिक गंभीर मरीजों को हायर सेंटर रेफर किया गया है। Desk report, Prime TV.
हमारे खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की और ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।